So hey guys once again welcome back to the channel and आज के इस photoshop tutorial में हम लोग क्रिएट करेंगे एक मूवी poster design या फिर आप बोल सकते हैं एक music poster design बहुत ही सिंपल टूल्स का यूज़ करके photoshop के अंदर। So without any further ado let's open Photoshop and get started. Alright, so ये है adobe photoshop और स्टार्ट करते हैं एक न्यू ब्लैंक पेज के साथ। क्लिक करेंगे न्यू फाइल बटन के ऊपर और यहाँ से एक न्यू पेज क्रिएट करेंगे। आप कोई भी कस्टम यहाँ से प्रीसेट सेलेक्ट कर सकते हैं, बट मैनुअली मैं टाइप करूँगा विड्थ में 2000, हाइट में 2500, रिजोल्यूशन 300 पिक्सल्स पर इंचेज। आप इसे हंड्रेड के आसपास भी रख सकते हैं अगर आपका पीसी लो कॉन्फ़िगरेशन का है तो। और उसके बाद कलर मोड रखेंगे R G B colour, eight bit, background colour कोई भी रख सकते हैं, जैसे कि um, मैं रख रहा हूँ white and then click on create. अब ये रहा हमारे पास ब्लैंक पेज। अब इसके ऊपर दो अलग-अलग इमेजेस इंपोर्ट करूँगा, तो उसके लिए मैं जाऊँगा फोल्डर में और यहाँ पे हमने ऑलरेडी दो अलग-अलग इमेजेस DOWNLOAD करके रखा हुआ है। ये इमेजेस हमने unsplash डॉट कॉम से एंड pexels डॉट कॉम से DOWNLOAD किया है, जहाँ पे आप फ्री इमेजेस DOWNLOAD कर सकते हैं। दोनों इमेज लगभग सिमिलर होने चाहिए। एंड then सबसे पहले आ, ये जो फर्स्ट इमेज है इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे अपने ब्लैंक पेज के ऊपर और इसे ऊपर की ओर शिफ्ट कर देंगे यहाँ पे, और आप अपने हिसाब से अच्छे तरीके से इसे फिट कर लेंगे। फिट करने के लिए ऑल्ट एंड शिफ्ट को होल्ड करके जब मैं इसे ड्रैग करूँगा तो ये परफेक्ट प्रोपोर्शन में स्केल अप होगा। थोड़ा सा इसका साइज़ को बड़ा रखेंगे क्योंकि ऊपर वाला इमेज को थोड़ा सा बड़ा रखना पड़ेगा। कुछ इस तरीके से इसे सेट करेंगे एंड then इसके बाद इंटर प्रेस कर देंगे। अब ये वाला इमेज फिट हो गया। अब सेकंड इमेज को भी इंपोर्ट करेंगे। वापस से जाएंगे फोल्डर में और ये रहा सेकंड इमेज, इसे भी ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेंगे अपने पेज के ऊपर। इसे ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे, बस थोड़ा बहुत इसके स्केल को चेंज करेंगे। परफेक्ट, इसे छोटा ही रहने देंगे नीचे वाले इमेज को एंड then इसके बाद शिफ्ट को होल्ड करके यहाँ पे इस तरीके से इसे प्लेस कर देंगे। परफेक्ट। अब ये वाला जो एजेज है इसे थोड़ा सा इरेज करके आ, दोनों इमेजेज को ब्लेंड करेंगे। ये बहुत ही आसान है। सबसे पहले ये वाला जो इमेज है आ, इसे सेलेक्ट करके यहाँ पे लेयर मास्क अप्लाई करेंगे इस तरीके से, ठीक है। अब आप चाहें तो इन लेयर्स को रीनेम भी कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो मैं इस टेक्स्ट के ऊपर डबल क्लिक करूँगा और इसे बोलूँगा B Z for background and this one is foreground. So इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे और इसे बोलेंगे F G foreground. Okay, and then उसके बाद ये जो लेयर मास्क है इसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आप ध्यान रहे कि black and white colour selected होना चाहिए। तो अभी जो बैकग्राउंड में कलर है वो है ब्लैक एंड फोरग्राउंड में वाइट। यहाँ पे ऑलरेडी वाइट कलर फील है, इट मीन्स कि पूरा का पूरा विजिबल है, ओपेक है ये इमेज।
और जिस भी एरिया में हम लोग इस लेयर मास्क के ऊपर ब्लैक कलर से पेंट करेंगे तो फिर वो एरिया ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं फोरग्राउंड के अंदर वाइट कलर सेलेक्टेड है, बट मुझे ब्लैक कलर चाहिए फोरग्राउंड में, तो कीबोर्ड के ऊपर एक्स प्रेस करेंगे तो वो स्वैप हो जाएगा। ऑलरेडी ब्लैक कलर सेलेक्टेड है फोरग्राउंड के अंदर, नहीं है तो आप इस पर क्लिक करके इस तरीके से ब्लैक कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद ये रहा पेंट टूल। तो सबसे पहले पेंट टूल को सेलेक्ट करेंगे इस तरीके से एंड यहाँ पे जाएंगे ब्रश सेक्शन में। सबसे पहले एक सॉफ्ट ब्रश सेलेक्ट करेंगे एंड उसका साइज कुछ भी रख सकते हैं, जैसे कि यहाँ से भी आप साइज को एडजस्ट कर सकते हैं या फिर यहाँ पे जो बिग ब्रैकेट होता है कीबोर्ड के ऊपर उस पर भी क्लिक करके इसके ब्रश साइज को छोटा या बड़ा कर सकते हैं इस तरीके से। परफेक्ट। एंड देन उसके बाद ओपेसिटी आप 60% रख लें, flow 60% and smoothness 50%। Okay, and then हम लोग ब्लैक कलर से इस लेयर मास्क को पेंट करेंगे उस एरिया पे जहाँ पे हमें इसे ब्लेंड करना है। तो कुछ इस तरीके से ब्रश को चलाएंगे, ज़्यादातर कोशिश करेंगे एजेज के ऊपर ही चलाएं। आ, इसके साइज़ को थोड़ा बहुत अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं इस तरीके से। ओके, उसके बाद फिर से मूव टूल सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो पॉपअप विंडो है इसे थोड़ा साइड कर लेंगे कहीं पे। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे जो नीचे वाला इमेज है उसका एजेज यहाँ पे दिखने लग गया, तो इसे फिक्स करेंगे। ये एक एरर है, ब्रश के वजह से ये हो गया ऐसा। तो वापस से इस पे हम वाइट पेंट करेंगे तो ये फिक्स हो जाएगा। तो वाइट पेंट करने के लिए वापस से फोरग्राउंड में वाइट कलर सेलेक्ट करेंगे, एक्सप्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक वो स्वैप हो जाएगा। एंड देन उसके बाद ये है पेंट टूल एंड इस बार पेंट टूल का साइज को छोटा करेंगे और सिर्फ उस एरिया पे पेंट करेंगे वाइट कलर से, तो ये एजेज हाइड हो जाएगा। अब जो ऊपर वाला जो फोरग्राउंड इमेज है इसे क्या करेंगे कि इसके ऊपर हम ग्रेडियंट मैप अप्लाई करेंगे। तो ये है एडजस्टमेंट आइकन, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और ग्रेडियंट मैप को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे वापस से वही चीज़ करना है, क्लिक करेंगे इसके ऊपर और कलर को स्वैप करना है। जैसे कि ये जो एंड कलर है वो ब्लैक है तो हमें स्टार्ट कलर ब्लैक रखना है और एंड कलर वाइट रखना है। तो बिल्कुल इस तरीके से रिवर्स कर दें इसे, ठीक है। अब क्या करना है कि मैं पहले इसे ओके करता हूँ, फिर दोबारा दिखलाता हूँ आपको। ये जो ग्रेडियंट मैप है ये इफेक्ट मैं चाह रहा हूँ सिर्फ फोरग्राउंड के ऊपर अप्लाई हो, बैकग्राउंड के ऊपर नहीं। तो उसके लिए ऑल्ट को होल्ड करेंगे और इस ग्रेडियंट मैप को क्लिपिंग मास्क कर देंगे इस तरीके से। अब वापस से इस ग्रेडियंट के ऊपर क्लिक करेंगे, ओपन करेंगे इसके कलर सेक्शन को और यहाँ पे ये जो वाइट कलर है इसके जगह पे कुछ इसी से मिलता जुलता कलर सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ से पिक कर लेंगे कुछ इस तरीके से कलर, परफेक्ट।
अब मैं चाह रहा हूँ थोड़ा सा इसके कलर को थोड़ा रेड की तरफ शिफ्ट करना, तो उसके लिए क्या करेंगे कि यहाँ पे जो एडजस्टमेंट आइकन है इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ से ह्यू एंड सेचुरेशन इफेक्ट को अप्लाई करेंगे और ये जो सेचुरेशन है इसे कुछ भी नहीं करेंगे बट ह्यू को चेंज करेंगे। तो इसको थोड़ा सा रेड की तरफ शिफ्ट करेंगे, जैसे माइनस टेन यहाँ पे वैल्यू रख रहे हैं ह्यू वैल्यू। ये आपके इमेज के ऊपर डिपेंड करेगा, आपका जिस तरीके का इमेज रहेगा आप उस थीम के अकॉर्डिंग जा सकते हैं। बट ये दोनों इमेज के अकॉर्डिंग मैं ये चीज़ कर रहा हूँ ताकि आपको आइडिया लग जाए कि मैं एक्चुअली में कौन-कौन सा स्टेप अप्लाई कर रहा हूँ। अब हमें नीचे में टेक्स्ट के लिए बेस क्रिएट करना है, तो वो क्या करेंगे कि, um, थोड़ा सा इसमें ब्लैक पेंट करेंगे। ब्लैक पेंट करने के लिए यहाँ पे एक न्यू लेयर लेंगे, क्लिक करेंगे इस प्लस आइकन के ऊपर एंड देन यहाँ से ब्लैक कलर सेलेक्ट करेंगे, फोरग्राउंड कलर ब्लैक करेंगे एंड देन उसके बाद पेंट टूल सेलेक्ट करेंगे, साइज को थोड़ा सा, um, बड़ा रखेंगे और ये वाला जो एरिया है बहुत ज़्यादा ब्लैक नहीं करेंगे बट थोड़ा बहुत, ताकि टेक्स्ट जो है बहुत अच्छे से हाईलाइट हो पाए। ठीक है, अब ये जो लेयर है इसके ओपेसिटी को थोड़ा सा डाउन करेंगे और अपने अकॉर्डिंग इसे एडजस्ट करेंगे। वापस से मूव टूल सेलेक्ट करेंगे एंड देन इसके ऊपर कुछ और एसेट अप्लाई करेंगे, जैसे कि कुछ बर्ड्स, फ्लाइंग बर्ड्स इसके ऊपर अप्लाई करते हैं। जाते हैं फोल्डर में और ये रहा बर्ड्स पीएनजी। आप इस तरह का पीएनजी कहीं से भी DOWNLOAD कर सकते हैं और इसे अप्लाई कर सकते हैं अपने इमेज के ऊपर। यहाँ पे कंट्रोल एंड शिफ्ट को होल्ड करके इसे थोड़ा सा स्केल डाउन करेंगे तो अब ये थोड़ा सा कुछ और अच्छा लग रहा है, इसमें कुछ चीज़ें और ऐड हो गई हैं। तो अब ये है हमारा बर्ड्स लेयर, तो इसको सेलेक्ट करेंगे, इसे रीनेम कर लेंगे। अब इसके बाद हमें यहाँ पे लाइट लीक या lens flare kind of effect create करना है, तो वो बहुत ही आसान है। यहाँ से एक न्यू लेयर लेंगे एंड देन उसके बाद यहाँ पे एक रेड कलर सेलेक्ट कर लेंगे इस तरीके से एंड उसके बाद यहाँ पे पेंट करेंगे। तो ये रहा पेंट टूल, ब्रश साइज को छोटा करेंगे और पहले दो चार क्लिक करेंगे ऐसे करके, फिर ब्रश साइज को थोड़ा बड़ा करेंगे एंड क्लिक करेंगे और फिर काफ़ी बड़ा करके क्लिक करेंगे इस तरीके से। ठीक है, एंड देन उसके बाद मूव टूल सेलेक्ट करेंगे और ये रहा लेयर, इसको ब्लेंड करेंगे। यहाँ पे हम लोग ब्लेंडिंग मोड और लाइटेन सेलेक्ट कर सकते हैं या स्क्रीन, आप देख सकते हैं कोई भी ऑप्शन जो भी यहाँ पे सूट कर रहा हो वो सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे लाइटेन मैं रख रहा हूँ। इसके बाद इसके ओपेसिटी को थोड़ा सा डाउन करना है, जैसे ज़्यादा नहीं बट थोड़ा बहुत, जैसे 50% और 60% रखेंगे इसको। अब आप बिफोर एंड आफ्टर देख सकते हैं, before and then after, before and after, ये थोड़ा सा um, अलग लग रहा है। अब इसके ऊपर टेक्स्ट अप्लाई करना है। टेक्स्ट अप्लाई करने के लिए सबसे पहले हमें टेक्स्ट टूल को सेलेक्ट करना होगा, कैरेक्टर के अंदर जाना होगा। अगर ये विंडो आपके पास नहीं है तो आप विंडो में जाएं और यहाँ से कैरेक्टर को इनेबल कर लें और उसके बाद एक font स्टाइल सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इस केस में मैं एक signature kind of font style select कर रहा हूँ। ये font स्टाइल का नाम है Creatton, जो कि एक डेमो font है, बट आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं कर्सिव टाइप का font. एंड देन उसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और कुछ भी टाइप करेंगे जो भी आप चाहते हैं। Control A to highlight all and सबसे पहले इसका कलर को वाइट रखेंगे एंड इसके साइज को इंक्रीज करेंगे जैसे 100, बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया तो फिर थोड़ा सा कम, और मे बी ये जो कैरेक्टर स्पेसिंग है इसे कम करेंगे, इसे ज़ीरो करेंगे एंड उसके बाद थोड़ा सा साइज को कम करेंगे जैसे 80 पिक्सल के आसपास रखेंगे इसे एंड then इस टेक्स्ट को यहाँ पे अलाइन कर देंगे। परफेक्ट। आप चाहें तो इसको बोल्ड करके देख सकते हैं कैसा लग रहा है, बट uh, ऐसे ही ठीक है। अब उसके बाद एक और टेक्स्ट यहाँ पे ऐड करेंगे, तो सेलेक्ट करेंगे वापस से टेक्स्ट टूल को, यहाँ पे क्लिक करेंगे और टाइप करेंगे कुछ और टेक्स्ट। फिर से control A to highlight all and then इस बार दूसरा कोई फॉन्ट स्टाइल रखेंगे जैसे Gotham एंड उसके बाद यहाँ पे जो स्टाइल है वो लाइट रखेंगे और साइज में 10 पिक्सल के आसपास या फिर 12 पिक्सल रख सकते हैं एंड यहाँ से इसके स्टाइल को चेंज कर सकते हैं जैसे बुक एंड उसके बाद इसके कैरेक्टर स्पेसिंग को इंक्रीज करेंगे, यहाँ पे टाइप करेंगे 100 और maybe two fifty। Perfect. And then move tool को सेलेक्ट करके इस टेक्स्ट को यहाँ पे अलाइन कर देंगे इस तरीके से। साइज को थोड़ा और छोटा करेंगे जैसे 10 पिक्सल ही सही था। ओके, एंड ये रहा हमारा दूसरा टेक्स्ट। परफेक्ट। एंड नाउ एक और टेक्स्ट ऐड करना है यहाँ पे, तो ये वाला जो टेक्स्ट है इसी का एक और कॉपी बनाएंगे। ऑल्ट को होल्ड करेंगे कीबोर्ड के ऊपर और ड्रैग करेंगे तो एक और कॉपी बन जाएगा। um, इसे हाईलाइट करेंगे एंड then इसका साइज जो है इसे 6 पिक्सल रखेंगे एंड यहाँ पे चेंज करेंगे इस तरीके से। और ये वाला जो टेक्स्ट है इसका कलर कुछ यहाँ से पिक कर लेंगे आसपास का एरिया से and then move tool and फिर से इसे अलाइन कर देंगे सेंटर में। अब इसके ऊपर कुछ और चीज़ें अप्लाई कर सकते हैं जैसे कर्व्स एडजस्टमेंट। तो यहाँ पे एडजस्टमेंट आइकन के ऊपर क्लिक करेंगे एंड then यहाँ से कर्व्स लेंगे एंड यहाँ पे सबसे पहले ब्लू चैनल को इंक्रीज करेंगे एंड then यहाँ से मैं ग्रीन चैनल में जाऊँगा और इसे थोड़ा सा डाउन करूँगा ताकि ये पर्पल काइंड ऑफ कलर यहाँ पे हमें मिल पाए, ठीक है। एंड then उसके बाद रेड है, रेड को नॉर्मली रहने देते हैं एंड then close कर देते हैं इसे। अब कुछ और चीज़ें जैसे कि ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट, तो एडजस्टमेंट आइकन के ऊपर क्लिक करके ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट को अप्लाई करेंगे। यहाँ से कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा सा बढ़ाएंगे जैसे 15 के आसपास, परफेक्ट। एंड उसके बाद हमें इसके ऊपर थोड़ा सा नॉइज़ भी अप्लाई करना होगा ताकि कलर बेंडिंग का जो इशू है वो ना हो। उसके लिए एडजस्टमेंट आइकन के ऊपर क्लिक करेंगे और ये रहा सॉलिड कलर। यहाँ से इसका कलर को ब्लैक रखेंगे एंड देन ओके। अब जो कलर फील लेयर है इसे सेलेक्ट करेंगे and then filter नॉइज़ एंड ऐड नॉइज़, यहाँ से क्लिक करेंगे कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट के ऊपर और ये रहा अमाउंट। अभी ये थ्री परसेंट है तो थ्री टू फाइव परसेंट आप रख सकते हैं। उसके बाद ओके प्रेस कर देंगे। अब इस वाले लेयर को ब्लेंड कर देंगे, तो जाते हैं ब्लेंडिंग मोड के अंदर और यहाँ पे स्क्रीन मोड सेलेक्ट कर लेते हैं। तो आप जूम करके जब इसे देखेंगे तो हल्का हल्का नॉइज़ यहाँ पे आपको दिखेगा और कलर ब्लेंडिंग नहीं दिखेगा। परफेक्ट। अब आप देख सकते हैं ये डिज़ाइन ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है एंड दिखने में काफ़ी कूल लग रहा है। आई होप आपको ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो और आपने इस वीडियो से कुछ नया सीखा हो। अगर आपने इस वीडियो से कुछ भी नया सीखा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लो और शॉर्ट फॉर्म कंटेंट के लिए हमारे Instagram को भी फॉलो कर सकते हो। मेरा नाम है विकास कुमार, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.